जहिन दोस्तो केरियर एक्षन सेंटर में आपका स्वागत थे तो बताइए जी आप लोग कैसे हैं तो हमें उमीद है कि आप लोग अच्छे होंगे और आप लोग को हिंदी की तयारी बहुत अच्छा खासा हो चुका होगा तो आज का हिंदी का यह अंतिम वीडियो होने वाल हिंदी में 50 में 50 नंबर आने की संभावना है और दूसरा हिंदी का कोई भी वीडियो नहीं देखना पड़ेगा तो आप लोग यह वीडियो करते रहिएगा यदि आप लोग को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लोग लाइक जरूर कीजेगा तो चलिए आप चलिए अगला कोश्चन पर जल दे थोड़ा सा पेन को हम चेंज करते हैं चलिए अगला कोश्चन चार नमबर एकि भीवराव अमबेदकर का जनाम कहां हुआ था बताईए आप लोग तो आप लोग बोलिएगा कि ओप्शन बी होगा महु मध परदेश होगा ओप्शन बी ठीक है चलिए अगला कोश्चन पर चलते हैं कोश्चन नमबर पाच परिवार में हुआ था तो आप लोग बोलिएगा ओप्शन सी होगा दलित परिवार में ठीक है ओप्शन सी दलित परिवार में चलिए जी अगला कोश्चन है कि डॉक्टर भीव राम अमबेदकर के पिता का क्या नाम था तो बोलिएगा आप लोग राम जी सकपाल राम जी सकपाल option B होगा ठीक है जी चलिए जी अगला question 6 नंबर पर चलते हैं सत्मा नंबर question आप लोग को स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि डॉक्टर अम्बेदकर के माता का नाम क्या था बताईए आप लोग डॉक्टर अम्बेदकर उच सिच्छा के लिए कहां गए थे तो आप लोग बोलेगा निव आर्क, ओप्शन C, ओप्शन C, निव आर्क ठीक है चलिए नौ नमबर कोश्चन है कि डॉक्टर अम्बेदकर किसके परतोसोहन पर निव आर्क पढ़ने गए डॉक्टर अम्बेदकर किसके परतोसोहन पर निव आर्क पढ़ने गए तो आप लोग बोलेगा बड़ोदा नरेश, बड़ोदा नरेश, ओप्शन B, ठीक है चलिए जिए, बारा नमबर कोश्चन है कि भीमरा अम्बेदकर अपना प्रेर ना सुरोत किसे मानते थे आप लोग पता होगा यह कोश्चन का अंसर, भारतिये संविधान किसने लिखा तो आप लोग बोलेगा भीमराव अम्बेदकर भीम राम अम्बेतकर ओप्शन B होगा ठीक है जी चलिए अगला कोश्चन पर चलते हैं भीम राम अम्बेतकर ने किस पत्रिका का संपादन किया तो आप लोग बोलेगा वहिस्कृत भारत वहिस्कृत भारत ओप्शन C ठीक है चलिए अगला कोश्चन पर चलते हैं मुक नायक क्या ? तो आप लोग बोलिगा मुकश नायक पात्रिका है ? ऐप्सन B थीक है ? चलिए , डॉक्टर भीम रांबेदकर की मिर्तिव कब हुई ? तो आप लोग बोलिगा जी आप लोग ये वीडियो पूरा complete देखते हैं तो आप लोग को 50 में 50 सही होगा ठीक है तो आप लोग वीडियो को continue देखते रहेगा आप लोग को energy down नहीं होना चाहिए ठीक है चलिए अठारा नंबर question है जाती पाती तोड़क मंडल कहां होना था जाती पाती तोड़क मंडल कह होना था तो आप लोग बोलेगा लहौर में option ए लहौर में ठीक है चलिए güzel को चुさいं की a रचना है तो आप लोग बोलिएगा भीम राव अंबेदकर की भीम राव अंबेदकर ठीक है चलिए जी अगला कोश्चन पर चलते हैं हम लोग अगला कोश्चन की जेनेसिस एंड डेवलपमेंड किनकी रचना है तो आप लोग बोलिएगा भीम राव अंबेदकर की है किनकी ह जित्तो भीम राव अंबैद करकी है चले हूब आर दे बूलाभ हुआ हुआ दे किन पाताइस पुद्ध वीद्हकर झाम। रताईए यह भी Koffic Word question है तो ध्यान रखने वाली बात है तो आप लोग बोलेगा भीम राव-अम्बेतकर के किनकी है तो भीम राव-अबधकर एठीक है चलोड़ बुध एंड हिज धम्म किंकी रचना हैं, तो आप लोग बोलिएगा Bheem Rao Ambedkar की, भीम राव Ambedkar की option फिक है, छले, ये है यदार्द उन लिंग्युश्टिषर्ट की रचना है, तो आप लोग बोलिएगा Bheem Rao Ambedkar की की है, Bheem Rao Ambedkar, चलिए, तो आप लोग बोलेगा भीम राव अम्बेदकर की चलि एनिहलेशन और कास्ट किनकी रचना है तो बोलेगा भीम राव अम्बेदकर की है चलि एक तिस नंबर कोशन आप लोग कोश्क्रिन पर दिख रहा होगा कि डाक्टर अम्बेदकर का हिंदी के कितने खंडों में परकासित हो चुकी है बताईए आप लोग ये धियान देने बाली बात है तो आप लोग बोलेगा 11 खंडों में ठीक है 11 खंडों में चलिए जगला कोशन है कि अम्बेदकर ने भारत में बेरोजगारी का परमुख और परत्यच कारण किसे माना है बताईए किसे माना है तो आप लोग बोलेगा जाती पर्था जाती पर्था ओप्सन बी चलिए जगला कोशन है कि अम्बेदकर के अनुसार भाईचारे का वास्तविक रूप है तो बोलेगा आप लोग दूद पानी के मिसरन की तरह दूद पानी के मिसरन की तरह ठीक है चलिए अगला कोशन पर हम लोग चलते है जी आपका अगला कोशन है कि भाईचारे का दूसरा नाम कौन सा है भाईच आगला question पर चलते हैं शर्मी विवखाजन कैसे समाज की आविसकता है तो आप लोग बोलिएगा कि सब भी समाज की सब भी समाज की कि ओपसा ने चलिए जी अगला कोश्चन पर चलते हम लोग आपका अगला कोश्चन है कि वावा साहब के अनुसार आदर से समाज की से कहा जाता है वावा साहब के अनुसार आदर से समाज की से कहा जाता है तो आप ल अगला कोश्चन है कि जाती परताई सर्म विभाजन के साथ किसका रूप लिए हुए हैं। बताईए किसका रूप लिए हुए हैं। तो बूलिए कि आप लोग सर्मिफ भीभाजन काThis तर्मिक विभाजन का option C, चले जाती पर्था क्या निर्धारित करता है, तो आप लोग बोलिएगा पेशा, option A ठीक है पेशा, चले अगला एक ताली नमबर question है कि जाती पर्था, जाती पर्था का सबसे बड़ा दोस्त क्या है, बताइए आप लोग जाती पर्था का सबसे रख्या है, तो बोलिएगा आप लोग जाती पर्था, ठीक है चले जी, अगला question है कि जाती पर्था, भारत में बेरोजगारी का एक कारण बनी हुए, तो आप लोग बोलिएगा पर्तियच पर्मुख, इस चेप्टर का अंतिम question है कि लेखक को इस युग में कहां बेड़ा समना दिखाई दिया, तो बोलिएगा आप लोग जाती बाद, यदि आप लोग इस वीडियो को 50 पलस लाइक करते हैं, तो साम तक इसका subjective question का 0 आप लोग को solution मिलेगा, तो आप लोग ये वीडियो को जल्द से जल्द वीडियो सेयर कीजिए, ताकि जल्द से जल्द आप लो चेप्टर है, तो आप लोग धियान रखिएगा, तो आप लोग का सबसे पहला question है कि 20 के दाथ पाठ के कौन लेखक है, बताईए आप लोग लेखक कौन है, तो आप लोग बोलिए गजी कि नलीन बिलोचन सर्मा, नलीन बिलोचन सर्मा, ठीक है, चलिए, दो नंबर question है, न नलीन बिलोचन सर्मा के पिता का नाम क्या है, नलीन बिलोचन सर्मा के पिता का नाम क्या है, तो आप लोग बोलिएगा, रामा वतार सर्मा, ठीक है, चलिए, दृष्टी कौन किसने लिखा है, तो आप लोग बोलिएगा, दृष्टी कौन किसने लिखा है, तो आप लोग नलीन बिलोचन सर्मा, ठीक है, मान दंड, यह कोश्चन है तो ध्यान रखेगा, मान दंड किसने लिखा, मान दंड किसने लिखा, तो बोलेगा आप लोग नलीन बिलोचन सर्मा, नलीन बिलोचन सर्मा, ठीक है, सहित्य का इतिहास धर्षन किसने लिखा, सहित्य का इतिहास धर ठीक है नलीन भिलोचन सर्मा का जनम कहा हुआ था तो आप लोग बोलेगा पठना एलस्सान टीक है चलिए अभी तक आप लोग वीडियो को لाइक नहीं कीये हैं सद्टियों को लाइक जरूड कीजेगा और यocy हमारे चैनल बें 있지 लरू जरूर सस्क्राइब कीजिएगा तो आपका 10 number question है Shain sahab के कितनी लड़कियां थी बताईे आप लोग Shain sahab के कितनी लड़कियां थी तो आप लोग बोलेगा 5 कितनी थी तो 5 बोलेगा ठीक है छले खोखा का दूसरा नाम क्या है खोखा का दूसरा नाम क्या है तो आप लोग बोलीए का खोखा जो धूसरा नाम है option B होगा k éléments ठीक है चले कासू किसका पुत्र था कासू किसका पुत्र था तो कासू जो था option A होगा शेण साव का ठीक है चलिए गिरदहरलाल सेण साव के factory 3 क्या था तो बोलेगा आप लोग कीरानी ओप्शन ए होगा ठीक है कीरानी मदन किसका वेटा है मदन किसका वेटा है तो मदन जो है गिरधर लाल का ओप्शन भी होगा ठीक है चले खोखा किन मामलों में अपवाद था खोखा किन मामलों में अपवाद था तो आपका ओप्शन पर चलते हम लोग आपका अगला कोश्चन की मदन ने खोखा की कितनी दाते तोड़ डाले तो आपका option B होगा option B ठीक है चलिए 2 चलिए सेंसाब की नई मोटर कार कितने की थी तो ये तो आप लोग को पता होगा कि ये थे सड़े साथ हजार का ठीक है ओप्सन सी चलिए अगला कोश्चन की सेंसाब की मोटर कार किस रंग की थी बताइए देखे कार गलत लिखा यहां पर कार लिखाएगा इस तरह से कार ठीक है बताइए तो वो थे काला ठीक है ओप्सन सी होगा चलिए जी अगला कोश्चन पर चलते हैं 20 नंबर कोश्चन की सेंसाब खोखा को क्या बनाना चाहते थे ये काफिन पर इन कोश्चन है तो धियान रखेगा तो आप लोग बोलेगा इंजिनियर ओप्सन बी होग में अपवाद था खोखा किन मामलों में अपवाद था बताईए आप लोग तो आप लोग बोलेगा घर की नियम्मों को धाजिया उडाने में ठीक है खोखा ये सभी कोश्चन आप लोग करा चुके थे चलि अगला कोश्चन आप लोग को ये भी कोश्चन हो चुका था ठी ठीक है चले सेंसाभ के आखों के तारा कौन था तो आप लोग बोलेगा option B होगा खोखा ठीक है चले सेंसाभ किस तरह के आदमी थे तो आप लोग बोलेगा ताना सा ताना सा option B चले मदन और कासू के बीच जगड़े का क्या कारण था तो आपनों बोलेगा लट्टू खेलने की ललक लट्टू खेलने की ललक उप्शन C चले मदन के लिए क्या खाना मामूली बात है मदन के लिए क्या खाना मामूली बात है तो आपका option B होगा मार ठीक है जोपड़ी और महल के लड़ाई में अक्षर कौन जीता है जीतता है तो आपका बोलिएगा अंसर होना चाहिए कि महल वाले option B ठीक है महल वाले ही जीतते है मोटर कार को अगर खत्रा था तो किस्य था अगला question नलीन बिलोचन सर्मा का जनम कब होगा था तो आप लोग बोलिएगा option C होगा 22 April 1925 में ठीक है चलिए अगला question पर चलते हैं हम लोग कि खोखा किस कहानी का पात्र है खोखा किस कहानी का पात्र है तो आप लोग बोलिएगा option ही होगा 20 के दात खोखा नाउमीद बढ़ापे का क्या था खोखा नाउमीद बढ़ापे का क्या था तो आप बोलिएगा option B होगा सहारा सीमा कौन थी सीमा कौन थी तो आप लोग बोलिएगा सेन सहब की ठीक है चलिए 31 नमबर कोहचन है कि सेंथ साहब की गाड़ी कौन छू रहा था सेंथ साहब की गाड़ी कौन छू रहा था तो आपका option C होगा ठीक है? option C मदन चलिए जी अगला question पर चलते हम लोग आपका अगला question है कि Mr. Singh की गाड़ी की हवा किसने निकाल दी थी तो आप लोग बोलेगा कासू ने कासू मदन के साथ किस खेल में सरेरक होना चाहता था तो बोलेगा option D किसने मदन को एक घुसा रसीद कर दिया बताईए आप लोग तो आप लोग बोलेगा खोखा ने चलिए ऐसे लड़की आगे चलकर चोर गुंडा डाकू बनते हैं या किसने कहा था तो बोलेगा सेन सहव ठीक है चलिए सेन सहव की किस कहानी के पातर हैं तो आप लोग को पता होगा कि 20 के दात स्वस्ते लाभ के लिए पुत्रियों को क्या सीखाया जाता था तो बोलेगा खेलना ठीक है चलिए अगला कोश्चन पर चलते है खोखा खोखी का क्या अर्थ होता है तो खोखा खोखी का अर्थ होता है बच्चा बच्ची और भाई बहन स्वरी भाई बहन कज 명 कि भारत को हिंदी में रुपांतृत किसी ने किया तो बोलेगा भवानी कि रहने discuss कहां किराने वाले थे तो जर्मनी किराने वाले थे ठीक है चले मैक्स मुलर का जनम कहां हुगा मैक्स मुलर का जनम कहां हुगा तो बोलिए आप लोग डेसाओ जर्मनी में डेसाओ जर्मनी ओप्सन बी में चलिए जी अगला कोश्चन पर हम लोग चलते हैं फोल एनरजी के साथ कि Max Muller का जनाम कभ हुगा था Max Muller का जनाम कभ हुगा था बताइये तो आप लोग बोलेगा 6 990 अगला कोशन पर चलते हम लोग अगला कोशन है आप लोग को सामने कि Max Muller के पिता का नाम क्या था Max Muller के पिता का नाम क्या था तो आप लोग बोलेगा Wilhelm Muller Wilhelm Muller Option A ठीक है चलिए अगला कोशन पर चल दे Max Muller कितने साल के थे तो उनके पिता की मिर्ति हो गई बताइए आप लोग Max Muller कितने साल के थे तो उनके पिता की मिर्ति हो गई तो बोलेगा आप लोग 4 वर्स कितने थे तो 4 वर्स आ उप्सन ए चलिए अग़्ला कोशन है कि किस विद्याले में मैक्स मुलर संस्कृत की पढ़ाय कियें किस बिश्विद्याले से मैक्स मूलर संस्क्रीट की पढ़ाई कियें तो आपका सही अंसर देखा जाए तो बोलेगा आप लोग ऑप्शन भी होगा लिपजिंग बिश्विद्याले मेगदूत नामक पुष्तक का अनुबाद मैक्स मूलर में किस भासा में किया बताईए आप लोग तो आपका अंसर होगा जर्मन भासा में चलिए जी अगला कोशन है कि मेगदूत नामक पुष्तक का जर्मन भासा में अनुबाद किस ने कराया तो आप लोग का सही अंसर देखा जाए तो बोलेगा मैक्स मूलर सहाब का मैक्स मूलर सहाव का ठीक है जी चलिए यगला कोशन है कठ और केन उपनिशद का अनुबाद मैक्स मूलर ने किस भासा में किया वताईए तो आप लोग बोलिएगा जी कि आपका अंसर होगा जर्मन में ऑप्शन B हीतो पदेश का जर्मन भासा में अनुबाद किस ने किया तो तो आप लोग बोलिएगा जी कि ऑप्शन होगा D मैक्स मूलर ऑप्शन D चले भारत से हम क्या सिखे पाठ कौन सी बिद्या है बताईए तो आप लोग बोलिएगा जी भासान होगा ऑप्शन D महरानी विक्टोरिया ने नाइट की उपाधी परदान की तो बोलिएगा मैक्स मूलर को option ए चलिए तो बताई आप लोग भारत से हम क्या सिखे पाठ कौन सी बिद्या है तो आप लोग बोलिएगा जी कि आपका अंसर होगा भासन option डी ठीक है चलिए अगला कोशन है कि महरानी विक्टोरिया ने नाइट की उपाधी परदान की तो आपका अंसर होगा मैक्स मूलर को option ए ठीक है सच्चा भारत कहां बसता है बताईए आप लोग सच्चा भारत कहां बसता है तो आपका अंसर होगा गाउं में option C होगा ठीक है चले भारत में सर्वधिक अवादी कहां वस्ती है तो आपका option C is correct होगा ठीक है चले अगला question पर चलते हैं हम लोग आपका अगला question सुरू होता है जी कि मैक्स मुलर के अनुसार सर्वधिक संपदा और प्राकृतिक संदर इसे परिपुर्ण कौन सा देश है तो आपका answer होगा भारत option है ठीक है चले किस number question है कि मैक्स मुलर ने कठ और केन के उपनी सद का अनुबाद किस भासा में किया तो आप लोग बोलिएगा जी कि आपका answer होगा जर्मन भासा में option D पलेटो का संबंध किस देश से है तो आप लोग बोलिएगा यूनान से option D चले पलेटो और बोलिएगा जी option B होगा ठीक है महांदार सनी का option B वारेन हैस्टी टांग्स था तो बहलिएगा भारत का गवर्नल जनेरल भारत का गवर्न जनरल ठीक है जी चलिए आप लोग अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किये तो वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा और दो क्वेश प्राचिन काल सिख्खा ऑप्शन बीटीक है चलिए अगला चेप्टर पर चलते हैं चलिए तो आपका अगला चेप्टर नाखुन क्यों बढ़ते हैं यह चेप्टर आप लोग को चाउठा नंबर चेप्टर है तो आप लोग धियान से देखेगा ललीतनी मंध क्या है बताई आप लोग वोलेगा हजारी पर साध द्げेदी ओप्शन बी ठीक है चलिए अगला कोशन पर चलते हैं आपका अगला कोशन शुरू होता है कि निरलाज अपराधी किसे कहा गया रख बताई आप लोग निरलाज अपराधी किसे कहा गया है तो आप लोग बोलिए का जी नाखुन को ओप्सन ए ठीक है चले किस देश के लोग बड़े-बड़े नख पसंद करते थे तो आपका ओप्सन ए होगा गौण देश के ठीक है चले पाच नमबर कोश्चन है कौन छोटे-छोटे नको को पसंद करते थे बताईए आप लोग जी कौन छोटे-छोटे नको को पसंद करते थे तो आपका अंसर होगा दचिनाते ओप्शन सी हजारी परसाद का जनम कहां हुआ था बताईए आप लोग हजारी परसाद का जनम क हाँ होगा था तो आप लोग बोलिएगा option b होगा बलिया में ठיע है चलिए नख किसका पर्तिक है बताईए आप लोग तो आप लोग बोलिएगा नख जो है पासूता का है ठीक है ओप्शन B होगा, चलिए आठ नंबर कोच्चन है कि दूसरे के इसारे पर भटकने वाले लोग को क्या काते है, बताइए जी आप लोग, तो आप लोग बोलिएगा, मूर्ड लोग, मूल लोग उप्शन भी ठीक है चलिए नो नंबर कोशन है कि हजारी परसाद को साहित यकादमी पुरुषकार किस रचना पर मिला था बताईए आप लोग तो आपका अंसर देखा जाए तो बोलेगा अलोक पर्व और उप्शन विधियान से रखेगा यही सब कोशन आप लोग को आएगा आप लोग यह कोशन को मजाग में नहीं लिजेए शिर्फ आप लोग को यह कोशन यहां सही जितना भी कोशन रहेगा आप लोग को यहां सही पूछा जाएगा तो यह वीडियो को हलके में नहीं लिज पुराने आछे नहीं होते और फड़ नहीं खराब नहीं होते इसा किसिने कह हताई आप लोग आइसा किसनेत कहा तो आप लोग बोलिएगा काली दासने ओप्शन B आरे के पास था आरे के पास क्या था तो आरे के पास जो था लोहे का अस्त्र घोडे मीटी के घर इन में से सभी तो आपका ओप्शन D होगा ठीक है चले नाखधर मनुष से आज किस पर भरोसा कर रहा है तो यह प्रशन लेखग से किसने पूछा तो आपका ओप्शन C होगा ठीक है ओप्शन C चलिए जी अगला कोशन हीरो सीमा कहां इस्ती थे हीरो सीमा कहां इस्ती थे तो बताईए आप लोग हीरो सीमा कहां इस्ती थे तो आप लोग बोलिएगा कि आपका अंसर होगा जपान में option D Japan में ठीक है चलिए अगला question पर हम लोग चलते हैं दाधी ची की हड़ी से क्या बना था दाधी ची की हड़ी से क्या बना था तो बोलेगा इंद्र का वज्र, इंद्र का वज्र, option C चलिए अगला question पर हम लोग चलते हैं पूल एनर्जी के साथ आप लोग को एनर्जी डाउन नहीं होना चाहिए चले 17 अम्मर कोशन दुएदी जी ने निरलज निर्जल अपराधी किसे कहा है बताईए आप लोग तो आप लोग बोलेगा जी कि नाखुन को बोले ठीक है चले भारतिय संस्कृती कि क्या बंधन युक्तिय उप्सन सी ठीक है चली अगला कोशन पर हम लोग क्वलोग चलते ही हजारी परसाद दुएदी को किसपर गर्व है बताई आप लोग तो आप लोग भारतिय परमपराओं पर अपर अप्सन ए ठीक हम हिंदी साहित्य का आदिकाल किन की किर्ती है किनकी किर् दुए दे थैक है नाखुन का इतिहास किस पुष्तक में मिलता है, तो आप बोलिये है काम्सुत्र में हम बार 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 नाखुन कूं काटते हैं, बताईले आप लोग तो वरवरम समापन है तू, वरवरम था समापन, समय नहां हे थो ठीक है नागरी लीपी के लेखक कौन है बताईए आप लोग नागरी लीपी के लेखक कौन है बताईए तो आप लोग बोलेगा गुनाकर मूले ओप्शन B ठीक है चलिए अगला कोश्चन है नागरी लीपी पाठ कौन सी बिद्या है नागरी लीपी पाठ कौन सी बिद्या बताईए तो आप लोग बोलेगा option B होगा नीवांद ठीक है चलिए गुनाकर मूले की प्रारंभिक सी 26 परिवेश में हुई है हुई थी तो आप लोग बोलेगा option B होगा गरामीन ठीक है चलिए गुनाकर मूले का जनम कब हुगा गुनाकर मूले का जनम कब हुगा तो आप लोग बोले महराष्ट में option c गुनाकर मूले का निधन कब हुगा ये भी काफी important को अच्छने तो धियान रखेगा गुनाकर मूले का निधन कब हुगा तो आप लोग बोलेगा option a होगा 2009 चली अच्छर कथा किसके द्वारा लिखी गई पुछतक है तो बोलेगा गुनाकर मूले ठीक है च नागरी लीपी के निवंदकार है गुनाकर मूले option a सबसे प्रचिंतम भासा कौन सी है सबसे प्रचिंतम भासा कौन सी है बताइए आप लोग तो आप लोग बोलेगा संस्क्रीट option b option b होगा संस्क्रीट चली अगला कोचन पर चलते हैं हिंदी किस लीपी में लिखी जाती ह हिंदी किस लीपी में लिखी जाती है तो बोलेगा आप लोग देव नागरी लीपी देव नागरी लीपी option b ठीक है चलिए जी अगला कोश्चन पर चलते तेरा नंबर कोश्चन आप लोग को स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि नेपाली भासा की लीपी है नेपाली भासा की है तो आपका option d होगा देव नागरी देव नागरी option d चलिए माराथी भासा की लीपी है माराथी भासा की लीपी है बताईए तो आप लोग बोलेगा देव नागरी ये भी option d ही होगा ठीक है चलिए अंग्रेजी किस लीपी में लिखी जाती है अंग्रेजी किस लीपी में तो बोलेगा आप लोग रोमन लीपी में, उप्शन C, चलिए सुल्ला नंबर कोश्चन है, नागरी लीपी के प्रारंभिक लेक कहां से मिलते हैं, बताइए आप लोग कहां मिलते हैं, तो दच्छिन भारत से, उप्शन C होगा, ठीक है, बेतमा कहां इस्तित है, बेतमा कहां अगला कोश्चन आप लोग को स्क्रीन पे की, उत्तर भारत के नागरी लीपी को किसी लीपी के नाम से जाना जाता है, तो आप लोग बोलिएगा, उप्शन A होगा, उप्शन A, ठीक है, देवनागरी लीपी, सिध्धम क्या है, बताइए सिध्धम क्या है, तो बोलिएगा एक परकार की लीपी है उत्तर भारत में नागरी लीपी के लेक कब से कब तक मिलने लगते हैं तो आठवी सदी से ये मार येगा ठीक है चलिए इससे आच्छा खासा कोशन ये वाला पुछा जाता है इस चेप्टर का अंतिम कोशन है देवनागरी लीपी में मुद्रन के टाइप कब बने तो आप बोलेगा ओप्शन ये होगा दो सदी पहले दो सदी पहले तो चलिए अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट चेप्टर पर और अभी तक आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किये चलिए बहादूर कहानी के लेखा का मरकांद का जनम कब होगा तो आप लोग बोलेगा ओप्शन बी होगा उनाइस सो पचीस इस भी ठीक है चलिए अपने घर से बहादूर क्यों भागा अपने घर से बहादूर क्यों भागा तो आपका ओप्शन बी होगा ठीक है मा के मार के कार, बहादुर की मा संभावता कैसी थी, तो कैसी थी, तो थोड़ा गुस सहला थी, option B होगा, ठीक है, बहादुर कौन था, बहादुर कौन था, बताईए आप लोग, तो बोलेगा, कहानी कारक के नौकर, कहानी कारक के नौकर, option D, चले, बहादुर की मा संभावता कैसी थी यह question repeat करा दिया गया बहादूर कौन था बताईए आप लोग तो बोलेगा बहादूर है जो है कहानिकार के 9 कर थे option D होगा ठीक है चलिए जी अगला question पर हम लोग चलते हैं आपका अगला question है जी अगला question है सुरी हाँ से होगा 10 number question एक 11 number बहादूर से मार खाकर किसके पास आ गई बताईए तो आप लोग बोलेगा option B होगा मा के पाश ठीक है मा के मार के डर से बहादूर रात बर कहां छीपा रहा तो आप बोलेगा जंगल में option B बहादूर घर से चलते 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 समय कितनी राशी लेकर आयात चला था ये काफिन बॉड़ेंस कोश्चन है तो धियान रखेगा तो आप लोग बोलएगा 2 रिपिया ठीक है आपका अंसर होगा 2 रिपिया ठीक है चली अग्ला कोश्चन पर चलते हैं बहादुर को लेकर घर कौन लाया था बहादुर को लेकर लेखक के घर कौन लाया था तो आपका ओप्शन C होगा बहादुर का बाप कहां मारा गया था तो आपका ओप्शन B होगा इूध में ठीक है कहानी कारक के लड़के का नाम क्या था बताइए आप लोग तो आप लोग बॉल्ये बहादूर का सवभाव कैसा था Bhaadur का सवभाव कैसा था तो आपका रुपया खौने का परपन्च किसने रचा था? रुपया खोने का परपन्च जिसने रचा था आपलोग तो आपका अंसर होता कहानीकार के रिष्ट्यदार की हक्यूप्सन की कितने रुपया खो गए थे तो आपलोग बोलेगा उपसन सी होगा 11 और रुपया ठीक एगारा रुपया चलिए अगला कोशन पर जलते हैं आप लोग अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक जिरूर कीजेगा ताकि आप लोग को हिंदी वाला कोशन सभी के सभी अब्जेक्टिव कम्प्लीट हो जाए चलिए बहादुर पर चोरी का अरोप किस नहीं लगाया बहादुर पर के दने रूपय की चोरी का अरोप लगाया था यह काफिन पड़न कोचे ने तो धियान रखेगा तो आपका अंसर होगा 11 रूपय उप्शन सी जहां पर तेष्ठा नहीं वहां क्या रहना यह वाद किसके मन में उत्पन होई तो आपका उप्शन भी होगा बह यह वहां करें में नहीं जाता यह आपके किसीने कहा तो लेखर नहीं कहता तो इस चेप्टर से इतना एक objective question, जितना भी important question था, सभी chapter से इतना हम लोग करा चुके, चलिए हम लोग चलते अगला chapter पे, अगला chapter जित जित मैं निर्खा थू तो ये सभी chapter से काफी important question उठता है, तो आप लोग धियान रखेगा, कि आपका पहला question ही जित जित मैं निर्का तू पाट के लेखा कौन है तो आप लोग बोलेगा पंडित विर्जु महराज उप्सान D होगा ठीक है जित जित मैं निर्का तू पाट सहित के कौन सी बिद्या है तो आप लोग बोलेगा सच्छात कर उप्सान D होगा सच्छात कर ठीक है चलिए अगल कोशन पर हम लोग चलते आपका अगला कोशन शुरू होता है कि पंडित विर्जु महराज का जनम कहां हुआ था यह आप लोग पंडित विर्जु महराज का जनम कहां हुआ था तो आप लोग बोलेगा लाखनाओं में हुआ था ठीक है अगला कोशन है विर्जु महराज की ख तो बोलेगा आप लोग कथक है ऑप्षान यह ठीक है बिर्जु महराज का सम्मंद किस घराने से है तो आपका ऑप्षान होगा लाख नव ठीक है बिर्जु महराज खुद को किसका सग्रिद मानते थे यह काफिन पड़न कोशन है तो ध्यान रखेगा तो आपका अंतर होगा पिता का उप्षान है बिर्जु महराज अपना सबसे वड़ा जैज किसको मानते थे सबसे वड़ा जैज किसको मानते थे तो बोलेगा आप लोग अम्मा को उप्षान सी चले बिर्जु महराज कौन सा वधेंत्र वजाते थे बिर्जु महराज कौन सा वधेंत्र वजाते थ तो आपका अंसर होगा सितार गिटार हर्मोनियम उप्सन डी चले बाबु जी के साथ बिर्जु महराज का आखरी प्रोग्राम कहां हुआ था तो आप लोग बोलेगा जी उप्सन से होगा मैनी पूरी मैनी मैनी पूरी ठीक है चली अगला कोशन है कि पंडित बिर्जु महराज एवं उनके पिता किस राजदरवार में नाचते थे यह काफिन बाड़न कोशन है तो बोलेगा आप लोग रामपूर में अप्सन है ठीक है चले पंडित बिर्जु महराज का जनम कब होगा था तो आप लोग बोलेगा कि चार फरवरी उन्हें 138 इस्वी चार फरव खरव महराज को डागा किसने बाड़ा तो आपका उप्सन भि ओंगा उनके पिता जी थेक है चले अगला कोशन पर हम लोग चलते हैं तो आपका उप्सन से होगा उनके बाबुझे ने अप्सन सी हिंदुस्तानी डांस मिउजिक कहा है थिस्थानी को औलेगा आप लोग ब अगला कोषिण संभु महराज बिर्जूमाराज के कौम थे तो आप लोग भूलियाろ भी संतों पीटा ठीक यहूं जोले बिर्जूमाराज कि ने कितने प्रोग्राम करके बाबुजी के दस्मी और तेरावी करवाई बताईए तो आप लोग बोलेगा दो कितने दो ठीक है चले बिर्जों महाराज आपने पिता के दस्वा एवं तेरी करने के लिए कितने पैसे कठे किये तो आपका उपसंडी होगा 500 रुप्या कितना त पांसर पे ठीक है निर्थ की सिच्छा के लिए पहले पहल बिर्जों महाराज की संस्था से जुले तो आप लोग बोलेगा हिंदुस्तानी डांस म्यूजीक दिल्ली ठीक है चलिए जी आगला कोशन पर हम लोग चलते हैं कि पंडित बिर्जों महाराज के सिस्ष्यत वर धा आदक कौन है तो आपका ऑप्शन भी होगा रसीम बाजबेई बिर्जों महाराज के वहनों का जनम हुआ था वहनों का जनम हुआ था तो आपका अंसर होगा रामपूर में ऑप्शन ए बिर्जों को क्या पहनने का बहुत सवक था तो बोलिएगा चस्मा ऑप्शन भी के हैं आपका अगला प्वेशन श्रूरुता कि सागिर्द का रथ है सागарिद का रथ है तो आप लग Sunny उपाजी और शन來到 पन्डित बिर्जु महराज घोल्द पन्डित एंक क्या है तो बो बोलेगा परसिद नर्तक के चले बिर्जु महराज के प्रारंभिक सिछा किस से प्राप्थ हुई थी तो अब बोलेगा इनका होगा कपील जी कपीला जी ऑप्षान सी चले इस चेप्टर का अंतिम कोशन है कि बिर्जु महराज की पहली से थी पहली से कौन थी तो आप लोग बोलेगा रमा उप्षान सी चले नेक्स्ट चेप्टर पर हम लोग चलते हैं चले अब आपका अगला चेप्टर सुरू होता है अवन्यों तो अवन्यों चिर्षक पार्ट के साहित कि कौन सी विद्या बताईए आप लोग तो आप लोग बोलेगा यत्र विर्टाल उप्ष कि मधा युगीन इसाई माठ ठीक है उप्षन भी होगा चले असोग बाजपई का जनम कब हुआ कब हुआ था तो बोलिए आप लोग बुलिए गाजी कि आउप्षन होगा 16,41 शुन तो आवन्यों किस नदी परिष्थी थे तो आवन्यों जो है आप लोग को रोन नदी मार नाइकॉन सा होगा उप्षन एक चले आसोग बाजपई नदी पर कवीताब में क्या समनता पाते हैं तो बोलें आउप्षन होगा ए दोनों भरे रहते हैं ठीक है चले परती एक वर्स आवन्यों में कैसा समारों आयोजित होता है तो आपका ये भी अंसर होगा उप्षन ए रंग समारों ठीक है चले लेखक श्री आसोग बाजपई अवन्यों किस से सिलसिले में गए थे तो आपका उप्षन भी होगा रंग समारों में भाग लेने लेखक अवन्यों क्या साथ लेकर गए थे बताईए आप लोग तो आप लोग बोलेगा जी कि हिंदु टाइपर ट पहले पहलिवार अवन्यों गए थे तो आपका उप्षन सी होगा दस वर्स ठीक है ला सत्रूज में आसोग बाजपे कुल कितने दिनों तक रहें तो आपनों बोलेगा उनीस दिन चले आवन्यों किस देश में हैं अवन्यों किस देश में तो आपनों बोलेगा फ्रांस में उप्सन भी ठीक है चले ला सत्रूज क्या था ला सत्रूज क्या था तो बोलेगा आप लोग इसाई मड़ था पिकासो क्या था तो पिकासो जो था चित्रकार था ठीक है रोन नदी के किनारे बसे सहर का नाम क्या है तो बोलेगा आप लोग उप्सन स्योगावन्यों पिकासो क भीक्यात्किती का नाम क्या है तो भूलेगा मादा मजिल्दा अवन्य। रोन नदी कहां, तो भूलेगा अपने फ्रांस का पर्मुक्षाणाकेंस, Рाहा है तो भूलेगा अवन्य। चले कवीता नहीं है तो भूलेगा अब लोगई आवन्य। और महत्मा गांधी अंतराष्टी ये हिंदी बिश्विद्याले के पर्थम कुलपती कौन थे तो बोलिएगा अवन्यों में था रूप पोप की राइधानी जिती है उप्शन बी होगा ठीक है बिलनब क्या है तो बिलनब जो है आपका अंसर प्रांस का एक छोटा सा गाओ है चली इस चेप्टर का अंतिम कोश्चन है कि आंधर वेंतरा क्या है तो आप लोग बोलेगा कभी है ओप्शन ये चली नेक्स्ट चेप्टर पर हम लोग चलते हैं और अभी तक आप लोग वीड